प्रेश इक्षार्थियू मैं कौमुदी शुकला उत्ते प्रदेश राजेशी टिंडर्मुक्त विश्विद्याले से आज आपके समक्ष जो हम Contemporary India and Education जो पेपर पढ़ रहे थे उसका जो Block 1 था, Philosophical Foundations of Education उसी की Unit 1 और Unit 2 हमने समाप्त कर दी है अब हम Unit 3 आज स्टार्ट करेंगे Unit 3 आपके सामने दिखाई पढ़ रहे होगी पहले हम इसमें Indian Thinkers के बारे में बात करेंगे जैसे आपका महत्मा गांधी जी है, रवीन ना टैगोर जी है और उबिंदो घोष जी है और जड्डू कृष्ण मूर्ती जी है उसके अलावा हम Contemporary Indian Perspective पर भी बात करेंगे तो इसी कडी में आज मैं आपके समक्ष महत्मा गांधी की जो साक्षिक विचार हैं उनके बारे में आपको जानकारी दोंगी सबी जानते हैं मोहंदास करमचंद गांधी उनका फुल नेम है जो 1869 में पैदा हुए थे और उनका 1948 में उनका देहान थो गया था और इन्हें 1915 में ही दो जो है टाइटल से नवाजा गया था एक तो आपका महत्मा जो टाइटल गोर जी नहींने कहा था उसके बाद में आपका कैसरी हिंद भी इनको एक अवार्ट मिला था कुछ बिटिश लोगों के साथ इन्होंने कुछ अच्छा किया था उसके लिए मेडल होता है तो वो गैलंटरी अवार्ट था जिसको कैसरी हिंद बोलते हैं और वो इन्हें प्राप्त हुआ था by Lord Harding के थू ठीक है फिर नेक्स्ट में आपको देखे टैगोर गेव इन्हें टाइटल अफ महात्मा टैगोर जी ने इन्हें महात्मा का टाइटल दिया और गांधी 1915 वाइल राइटिंग इस ओर्टो बायोग्रफी कॉल्ड रवीना टैगोर आज गुरुदेव ठीक है तो जो गुरुदेव का जो एक टाइटल रवीना टैगोर जी को मिला है वो महात्मा गांधी जी ने दिया था फिर सुभाष चंद्र बोस जो है इनको बापू और जो राश्रपिता या फिर फादर ओफ दे नेशन इस टाइटल से सुभाष चंद्र बोस जी ने इनको सम्मानित किया था इन 1944 तो यह एक ब्रीफ इंट्रोड़क्शन आपको आपके मैंने आपको बताया है कि इतने सारे इनको वो मिले थे बाकि आप इनके कुछ एजुकेशनल इंस्टूशन के बारे में भी शाद जानते होंगे जैसे टॉल्स्टॉइ फॉर्म का नाम आता है तो यह सब चीजे एक कॉमन चीज ही मतलब और उसके अलावा जैसे आपने बेसिक एजुकेशन सुनी होगी जो इनकी फिलोसफीज है जो यह जिस तरीके से एजुकेशनल इंस्टूशन को इन्हों बताया है कि किस तरीके से होना चाहिए जैसे आपने करम चान जी जी के बारे में सुना भी हो आप इनको देखेंगे आगे की स्लाइट्स में तो यहां पर देखिए टृत और अहिंसा के फेवर में थे और उसके अलावा सत्यागरे सुप्रीम गॉडबा कि आपने इनके बहुत सारे पॉलेटिकल जो इन्होंने आंदोलन किये थे वह सम आप जानते होंगे तो मैं यहा इन्होंने खाहा कि जो एक राइट कंड़क्त है और उसके अलावा जो एक यूमनिजम वाला जो कॉम्पोनेंट है वही सबसे बड़ा मैंकाइंड की बात यह करते थे कि जो है इनकी एक पोयम आपने सुन्या होगा कि इश्वर जन को तो यानि यह जन हित की बात करते थे ठ दिया उसमें यह बोला है उन्होंने कि हमें इंकम वाईज अगर हम जो है किसी को इकोल नहीं कर पा रहे हैं फिर भी हमें कहां उसकी डिगनिटी को मिंटेन करना चाहिए भाले ही समाज यह बहुत सारे लोग है जो जैसे बार्बर है एक तो बार्बर का जो इंकम है वो हम जादा है लेकिन फिर भी दोनों ही डिगनिफाइड प्रोफेशिन में है उसका भी काम जरूरी है समाज के लिए और उसका भी काम जरूरी है समाझ के लिए तो दोनों को हमेंinea विद फॉल रसकेक्ट देखना चाईए हमें किसी की भी इंकम की वजह से उसको कम नहीं हाkt करना चाहिए यहीं चीजें कहते थे फिर सर्विस ऑफ युम्यानिटी की बात करते थे यानि वही की मानव जो भी काम कर रहा है उसमें वह स्केल्फुल वर्क की बात करते थे जैसे आपने देखा होगा इन्होंने वोकेशनल एजुकेशन को बहुत जादा प्रमोट करने किया ब्रेड और बटर को इढोने वोकेशनल से लिंक किया कि कोई भी सिख्षा तब तक जरूरी वही सिख्षा जरूरी है जहां पर वो ब्रेड और बटर का जो एम है व्यक्ति का उसको फूल्फिल कर पाएं क्योंकि अगर वो एम फुल्फिल नहीं होता है, अगर रोजगार पर एक सिक्षा नहीं होती है, तो उस सिक्षा की कोई जरुवत नहीं है, तो फिर रामराज या था कॉंसेप्ट ऑफ सुसाइटी, ठीक है, ये रामराज की भी एक संकल्पना करते थे, कि एक जो सुसाइटी होनी चाहिए, वो रामराजी टाइप योग मीची, रामराजी यानि वेलफियर ओफ आल की बात करते थे, ठीक है, जहां पर ब्रदर होड हो, जस्टिस हो, पीस हो, हैपनिस हो और वेलफियर ओफ आल हो, ऐसा रामराजी की संकल्पना गाधी जी करते थे, फिर इनके कुछ fundamental principles हैं education के, जैसे कि ये, क्योंकि इनका time period आप देख रहें, 1869 से 1948 तक का है, तो उस time पर ब्रिटिस का शाषनकाल था, ठीक है, तो ब्रिटिश का जो, ब्रिटिशर्स का जो सोशन था हमारे उपर, जो उन्होंने हमारे लिए, जो भी चीज़े वो हमारे वो सब चीज़े ये देख रहे थे, और South Africa का भी आप जान रहें के जर्नी की, वहाँ पर भी इन्होंने ये सारी चीज़े देखी थी, तो उस हिसाब से, ये कहते थे, कि जो है, education के ऊपर हमारा खुद का control होना चाहिए, Indians का control होना चाहिए, हमारी जो education होनी चाहिए, वो mother tongue म होनी चाहिए, ठीक है, उसमें हमें पास्चार्थ को इतना जाधा, क्योंकि ये industrialization के भी उतने जाधा favor में नहीं थे, ठीक है, तो ये fostering of patriotism की बात करते हैं, यानि अपने अंदर देशवक्ति का जो एक वो है, उसको व्यक्ति को आत्मसाथ करना चाहिए, और उसके हिसाब स अपने देश की values को अपने cultural culture को ये इनहेरिट करने की बात करते थे, उसको ये cultural aim के साथ education को लेने की कोशिश करते थे, फिर है, no survival imitation of the west, ठीक है, इन्होंने यही कहा था, कि हमें ये जो हम होड में लग रहे हुए है, पास्चात्य को जो हम अपने उपर जो इतना जाधा पिर, no domination of English language, ठीक है, English language को बिलको इलो ने, मतलब जो education के लिए जो माना गया था, तो इन्होंने मातरभाशा को ही के ही साथ education लेने के लिए पे बल दिया था, English language को वहां से हटाने की बात कही थी, His educational experiments at Tolstoy Farm, at Sabarmati and Seva Gram Ashrams, आपने इनके जो कुछ educational experiments हैं, जहां पर जिस particular संस्था में इनों ने किये थे, उसके नाम इहां पर दिये हुए हैं, यह आपसे कभी-कभी एक्जामस में भी पूछता है, तो यह जो है, जानने की जरूवत है कि Tolstoy Farm, जो है, इसका foundation भी इनों ने रखा था, साबर मती और सेवा ग्राह माश्रम, यहां पर इनकी जो basic education आपने सुना होगा, या फिर वर्दा स्चीम आपने सुना होगा, या बुनियादी तालीम के नाम से जानी जाती है, तो उस हिसाब से ही, उसी structure में यहां पर education दी जाती थी, बच्चों को, इनकी educational definition आपको दिखाई पड़ रही होगी, कि by education, I mean an all-round drawing out of the best in the child and man, body, mind and spirit, ठीक है, यह एक harmonious development की बात करते थे, ठीक है, तो उसमें इनों ने कहा है कि, जो बच्चे की inner potential है, उसको बाहर निकलना चाहिए, और body, mind and spirit, ठीक है, यानि अजेखी जैसे आपने spirit का जो concept पढ़ा था, western philosophy में, वो idealism से जुड़ा हुआ था, ठीक है, तो यह body के development की भी बात करते थे, यानि physical development की भी, mind यानि cognitive level के development की भी, और उसके बाद में spiritual development, ठीक है, क्योंकि spiritual development का मतलब सिर्फ वहां से नहीं है, सिर्फ इ तो आप जो good और जो bad है, यानि जो आपका ethical जो domain है, वो बहुत जादा prosperous हो जाता है, उसकी यह बात करते हैं, फिर emphasis on vocational education, vocational education के ओपर इनका बहुत जादा focus था, ठीक है, basic education, वदा स्कीम की बात की इनोंने, तो यह कुछ इनकी philosophies है, इसके अलावा सर्वोध है, आप जानते की देनी है, ठीक है, चाहे किसी का काम छोटे लेवल का है, या बड़े लेवल का है, लेकिन फिर भी हमें dignified, दोनों को ही dignified terms में ही देखना चाहिए, यह बात करते हैं, फिर इनके हिसाब से teacher का क्यारूल होना चाहिए, वो यह बताते हैं, कि गानी consider teacher is one of the important elements of the education system, कि जो teacher है उसको सिर्फ idealism को यह follow करते हैं, तो idealism में जिस हिसाब से एक teacher का भूमिका होती है, ठीक है, कि वो ही role model होता है, ठीक है, वो जो है, क्योंकि उसकी वज़े से बच्चे उसको imitate करेंगे, तो वो सारी चीजों की बात करते थे, कि वो जो teacher है, वो supreme है, और उसको क्या है, character development, vocational development, वो सारे developments करने हैं, तो उस हिसाब से teacher को foremost होना से ही education system में ही यह बात करते है, a teacher should be ideal to the student, वही जो मैंने बोला आपसे, he said, I think that a child learns more from teachers than books and problems, ठीक है, यह कहते है, इनका एक famous quote है, यह कभी-कभी exams में पूछता है, तो यह कहते हैं कि, I think that a teacher is the foremost and he learns more from teachers than books or problems, यानि जो बच्चा है, वो teacher से सबसे जादा सीखता है, rather than books से या problems से, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने एक ideal character की बात कही है, there should be teachers with originality and enthusiasm, यानि टीचर जब आए, तो वो original हो कर के आए, ठीक है, बहुत जादा बनावती पर नहोसमें, और enthusiastic हो, यह इसकी बात करते है, they must have genius and illustrative talent, ठीक है, टीचर को genius होना चाहिए, यानि knowledge का supreme power होना चाहिए, और उसके साथ ही साथ, illustrative talent होना चाहिए, illustrative talent का मतलब है, कि वो जो भी चीज़े बच्चों को बताए, वो ऐसे expressive mode में बताए, कि बच्चे को वो सारी चीज़े समझ में आना है, फिर, जो methods of teaching कि बताई है, development of the all-round personality of the children, that is, he sought to develop physical, mental, social and spiritual powers of the child through education, ठीक है, इनों ने कहा, इनों ने education को foremost माना था, ठीक है, इनों ने कहा कि एक education ही ऐसा तूल है, जिसके थो हम सुसाइटी को अवेकन कर सकते हैं, उसके अलावा, बच्चे के जितने भी पक्ष हैं, जितने भी आपने psychology में इसके domains पढ़े हैं, चाहे वो cognitive domain हो, चाहे उसका affective domain हो, चाहे उसका psychomotor domain हो, चाहे उसका spiritual domain हो, वो सारे के सारे moral और character build-up हो, वो सब कुछ हम education के थू ही कर सकते हैं, फिर, he also emphasized the education of 3H, यानि यहाँ पर देखे, यह कभी-कभी question भी पूछा जाता है, head, heart and hand की इनों ने बात क हीती की head, heart and hand का development, चीक है, reading, writing और arithmetic, यहाँ पर भी R3, R की बात कहीती इनों ने, तो head का मतलब intellect से है, heart का मतलब आपका affective domain से है, और आपका hand का मतलब psychomotor domain से है, यानि activity centric, चीक है, तो वो सारी developments की बात करते हैं, उसके अलावा, यह बात कहते हैं, कि सिफ literate होना ही, जो है, education को पाना नहीं है, यह भी इनकी quotes है, चीक है, कि अगर आपके अंदर literacy है, तो that is not sufficient for education, गांधी जी emphasized on craft-centered methods of teaching, like learning by doing, activity method, training to the senses, चीक है, तो यह यह भी कहते हैं, यह craft-centric education को favor करते थे, और यह कहते हैं, कि जो learning by doing method है आपका, उसके लावा, जो activity-centric method है, यह इस सब चीजों को favor करते थे, अपनी philosophy में, फिर, इनका जो curriculum है, गांधी जी had emphasized basic education, which is craft-centric, ठीक है, जो इनका basic education की जो philosophy थी, वो craft-centered education को favor करती है, फिर, basic education को ही, मैंने आपको पहले भी बताया, कि वर्दा स्कीम, या फिर, बुन्यादी तालीम, या नई तालीम के नाम से जाना जाता है, जिसके chair person, Zakir Hussain जी भी थे, his main aim was to make the educated citizen self-dependent and self-centered, ठीक है, ये बच्चे को, ये चाहते थे, कि जो education है, वो self-dependent बनाए बच्चे को, और self-reliant बनाए, ठीक है, ये इसकी बात करते थे, यानि बच्चा, ऐसी education प्राप्त करें, जिसकी वज़े से, वो कहीं ना कहीं, वेवसाइब क्रूप से, या फिर उसका जो, एक जो vocational aim है, जो रोजगार है, वो सुनस्चित हो सके, इसकी बात करते है, एकॉर्डिंगली, he advocated that the curriculum should be craft center, the subjects were taught through the basic crafts, ठीक है, जो भी उनको subjects पढ़ाएं, वो भी, जो आपने जसे SUPW सुना होगा, ठीक है, social utility productive work, वो सारी चीज़े यहीं से आई है, ठीक है, आपने शायद अगर पढ़ा होगा, तो SUPW की classes होती है, छोटे बच्चों में, तो उसकी बात करेंगे, तो यहाँ पर यहीं कहा गया, कि बेसिक क्राफ्स के थ्रूही बच्चे को चीज़ों, को पढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो कहीं न कहीं उसके skill को develop कर रहे है, तो वो जब skill आजाएगी बच्चे के अंदर, तो वो कहीं भी होगा, तो वो अपना जो है, जो एक जो सबसे ज़ादा जरूरी है जीने के लिए, कि bread and butter का इंदजाम कर लेगा, फिर, in the activity-centered curriculum, Gandhi suggested to include mother tongue, basic craft, arithmatics, sociology, general science, art, music and other subjects, जो इनका activity-centric curriculum है, उसमें इन्होंने इतनी सारी चीजों को use करने के लिए कहाए, तो mother tongue को इन्होंने बहुत ज़्यादा favor किया, कि बच्चे की जो भी सिक्षा होनी चाहिए, वो उसकी mother tongue में होनी चाहिए, फिर, basic crafts होने चाहिए, उसमें arithmetic होनी चाहिए, sociology होनी चाहिए, general science हो चाहिए, art, music और इस type के subject होने चाहिए, ठीक है, जो उसका all-round personality का development कर सके, फिर, education में, गांधी जी क्या कहते है, कि गांधी जी's scheme on education is called as, नही तालिम, वही मैंना जोंको बताया है, he suggests to learn from book of life, rather than life from books, ठीक है, यह क्या कहते है, कि हमें, जो book of life है, उसको पढ़ने की जगे, हमें life from books, जो है, मतलब यानि, जो भी चीज़े हम पढ़े, यह से पनाई से bookish bookish ना हो, ठीक है, जैसे आपका idealism, थोड़ा सा road learning को प्रमूट करता था, लेकिन यह spirituality और वो सारे concept तो वहीं से लेते है, discipline और जो teacher वाला जो एक रोल है, व वो भी हमारे जीवन में काम है, हमें ऐसी चीजों को पढ़ना चाहिए, फिर, focus on vocational education, the idea of earn and learn, ठीक है, इनका जो idea था, कि earn and learn का concept था, इनके अंदर, कि जब हम learn करें, तो वो हमारे earning में भी कही ना कहीं helpful हो, ठीक है, वही education सही है, फिर, like Plato, Gandhi believes education to be lifelong experience, and hence, person should be capable of financing its education, rather than depending on guardians or parents, ठीक है, हम कब तक पढ़ पढ़ते रहेंगे, और उसकी fees जो है, अपने guardian या पने पेरेंट से दिलाते रहेंगे, तो हमें ऐसा काम करना चाहिए, क्योंकि कई बार ये प्रश्न भी आया है, कि कही ना कहीं ये ये भी कहते थे, कि बच्चे का जो, क् एक ये स्कूल जो हइर अगरा देखेंगे, तो हईर एझुकेशन को इन्होंने कहा लिए कि इसको निजी निखाय को सवब भी ये और इन्होंने ये भी कहा कि ज़ो भी आप एजुकेशन दे रहे हैं, उसको उसके तरूँ जो भी चीज़ें जैसे जो भी त्राफ्ट ड़िज करके ही जो टीचर्स ही जैसे तीचर्स की जो सालरी का एकस्पनस है उसको भी उठाया जा सकता है यह यूस कहते हुप तो इस तरीके से गाणी जी ए स्परियों हे प्रायोरोिटी तो लर्निंग Guzat वो क्या क्या है self-realization यह आपके देखा होगा कि आपकी जो idealism philosophy था उसका भी यह एक एम था तो self-realization करवाना बच्चे को यानि वो चीजों को खुद से ही चीजों को समझे उसका metacognitive level जो है वो अवेकन हो तो वो जो भी कर रहा है उसको समझ सके कि यह सही है या गलत है तो वो self-realization फिर spiritual development की बात यह करते हैं उसके बाद में utilitarian aim या bread or butter aim यानि जो भी सिक्षा हो उसका कुछ utility हो life में ठीक है यह ऐसी बात करते हैं फिर moral और character building aim यानि यह cultural aims को भी रखते हैं हमने उसमें और उसके साथ मोरल और character building aim को भी यह prioritize करते हैं sociological aim training for citizenship ठीक है जो है sociological aim पर भी यह बल देते हैं उसके अलावा trustorship aim की भी बात करते हैं फिर harmonious development aim यानि complete living यह जो education हो वो बच्चे को complete living के लिए prepare करें चीक है उसको वो इस सिक्षा के थूँ अपना सर्वांगीन विकास कर पाए यह इसकी बात करते हैं फिर cultural aim आपको बता है individual and social aim भी यह बोलते हैं balance between ideals of social service and individual development यानि यह दोनों के बीच में कोई contradiction नहीं आना ची societal perspective क्या है लेकिन उसके अलावा individualistic भी कुछ elements है तो वो दोनों के बीच में balance की बात करते हैं यानि aim जो education का है वो social development तो है ही लेकिन उसका personal development भी है individualistic development भी है उसकी बात भी करते हैं फिर अब इनके जो अगर आपको कुछ नहीं समझ में तो bread or butter में जो चीजें हैं इस अलसो कॉल utilitarian aim it is due to this that that he gave the principle of self-supporting education यानि यह कहते हैं कि जो भी शिक्षा हो वो self-supporting हो चेक है वो खोद को support करने के लिए useful हो ऐसा जो है सिक्षा हमें प्रदान करनी चाहिए the student should not only be made capable of earning own livelihood in later life after school but also during the schooling ठीक है तो जो student है वो उस सिक्षा के बाद अपना livelihood भी यानि वही vocational education की बात है कि यह उसके favor में जादा थे फिर the child must be an earning unit who must be self-sufficient right from the beginning of the education of the child जैसे शुरुवाती दौर में भी जो उसके physical development के साथ ही साथ यह vocational development की बात करते थे फिर self-sufficient because of वही जो मैं आपको बताया था कि जो भी वो productive work करें उसके थुरू हम teachers की भी salaries को उससे manage कर सकते हैं यह यह भी कहते थे कि मतलब school को इतनी बड़ी चीज नहीं है हम इस तरीके से भी चीजों को अगर हम skill-based education की बात जो vocational education है उनका वो वाकई अगर देखा जाया तो skill-based education है तो उसमें कहते थे कि जो भी skillful handicraft बने उसके थू हम जो है जो teachers है या जो भी उस school में जो भी खर्चे आते हैं उसको भी manage कर सकते हैं यह इसकी बात करते हैं फिर cultural aim में क्या कहते थे cultural aim का मतलब था इनका कि जो personality है उसका refinement की बात करते थे ठीक है कि cultural aim का मतलब सिर्फ क्योंकि एक PD से दूसरी PD तख हमारे culture ट्रांस्मिट होंगे यह तो है लेकिन culture का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि सिर्फ हमारे से जुड़ी हुई चीजें ठीक है बलकि यह यह भी कहते थे कि कैसे हम बिहेव करते हैं यह देगे speech behavior of manner ठीक है यानि personality का मतलब क्या है कि जो आपका behavior है जो आपकी speech है जो आपका manner है of talking तो वो सब चीज का refinement यह cultural aim में include करते थे students should appreciate appreciate word culture ठीक है और ऐसा भी नहीं कूप मंडूक नहीं बनाना चाहते थे यह भी यह बात कहते थे कि जो बच्चा है उसको appreciate करना चाहिए पूरे word के ही culture ठीक है उसको हो भी सिखाना चाहिए समझाना चाहिए लेकिन किसी चीज को किसी पाश्चात संस्कृति को हमें अपने उपर हावी होने देने की ज़रूद नहीं है क्योंकि हमारे पास जो चीजे हैं पहले हमें उनको समझना उनको आगे लेकर के जाना है तब जा करके हम दूसरे की चीजों को समझ करके और उसका एक कॉमपैरिजन कर सकते हैं लेकिन यह नहीं कि हम उस चीज को अपने उपर हावी होने के फिर हार्मोनियस डेवलप्मेंट में कहा है कि परसें इस दाट फो अज़स्ट तो इस लाइफ और इन्वारमेंट ठीक है यान आपको पहली बताया था कि हैड हैंड और हार्ट के डेवलप्मेंट से जादा इन्होंने थ्री आज के डेवलप्मेंट को कहा है कि रीडिंग राइटिंग और अर्थमेटिक का डेवलप्मेंट हो मोरल और क्यारेक्टर बिल्दिंग में इन्होंने कहा है कि सेंट्रल माई एक्स्पेरिमेंट्स वित्रूथ उसमें भी इनों ने सारी चीजों को बताया है कि मैंने ये ये चीजे की ठीक है क्योंकि तब ही आप समझ पाएंगे क्या गलत था क्योंकि हर व्यक्ति है वो कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में कुछ अच्छा भी करता है कभी कुछ गल तो अगर क्यारी चीजों की बात आती है तो सबसे जादा जो फॉर्मोस्ट चीज है वो धारिक्टर का डेवल्मेंट है ओनेशी श्त्रस्ट वर्डी आइंटीडिटि रिलाइबलिटी रिस्पेक्ट तु राइट अध ये सारी चीजों की बात ये करते है जैसे इनका जो सत्य अग्रह का कॉंसेप्ट है उसमें भी इनोंने कहा है कि भले ही विरोधी को कश्क दे कर नहीं लेकिन खुद को जो है कर दे कर भी हमें सत्य का पालन करना चाहिए तो यह उन सब चीजों के फेवर में थे कि प्रेम, सत्य, ओनेस्टी, ब्रेदर हुड, का जो लेकिन अगर आप देखेंगे अभी कॉन्टियूटिव पॉर्ट्स में शाल लिखा भी होगा कि यह साथ साल के ऊपर के बच्चों की सिख्षा की बात करते हैं तो गादी जी रिकनसाइल रेंजी इंडिविज्वल और सोशल एम्स की बात कही है फिर उसके बाद में इजुकेशन की बात कही है फिर एवरी मेंबर ऑफ इस हमाज शुडब एजुकेटेट सो दाथ ही कुड़ अपलिफ्ट एक यानि वही सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय वाली जो बात होती है कि इन्होंने सबकी सिक्षा की बात कही है कि मास्ट है क्वालिटी जो भी बच् इसके इंदर अच्छी क्वालिटी का अमालमेशन हो इसकी बात यह करते हैं एसेंचियल क्वालटी साज्चरिटाफिपलेज अंट सेसधरेफ है फिर इसिपलेगे दिसिपलें जो बोलते हैं तो ये इनर डिसिपलेग की बात करते हैं कि इनर सेसी expand का पाद तो एचिए कि यह क्रिटीक ऑफ मॉर्डन क्योंकि यह मॉर्डन सिविलाइजेशन के थोड़ा सा फेवर में नहीं थे दो चीजों की वजए से एक तो इसकी युटिलिटी और दुसका माटीरियलिजम क्योंकि बहुत जादा जब मशीनी मशीनी चीजे हो गई तो क्या हो बिलकुल इंसान को एक दम जो है पशुवत मानने लगा तो वो सब चीजों को यह थोड़ा सा नहीं चाहते थे और बहुत ज्यादा मटीरियलिस्ट्रिक हो जाएगा तो वहां से क्या है बच्चे के अंदर जो एक वालियोज होती है जो जो एक क्वालिटीज ऑफ यूवन नेचर होता है वो से चौदा एज की बच्चों तक के लिए फिर क्राफ सेंट्रिक एड़ुकेशन की बात कही ती से सपोर्टिंग एलिमेंट की बात कही थी एड़ुकेशन शुड बी इन मधर टंग इन्होंने कहा था फिर बेस्ट ओन नॉन वालेंस किया था तो इस तरीके से आज हमने महत् करते हैं उसके बारे में बात की और उसमें हमने देखा कि वह कैसे एक आइडिलिस्ट को फेवर करते हैं फिर कैसे उन्होंने रियलिजम के कुछ कॉंपोनेंट्स को अपने अंदर लिए तो इस तरीके से अब हम जो है आप जो है मैं इसी जखर पर इस लेक्शर को पूर्ण करती हूं आपको जो भी क्वेरीज हूं आप चाट के माध्यम से यह यहां युनिवर्स्टी विजिट करके भी आप अपनी समस्या का समधान कर सकते हैं धन्यवाद करता दिए यह यहां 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 कर सकते हैं अपनी समस्याद